Hello friends, sweet and sour love stories channel की तरफ से आप सबको नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं लेकर आई हूँ 2024 का पहला वीडियो और इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूँगी Tera Mera Rishta Purana का ट्वेल्थ एपिसोड। कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से मुझे इस वीडियो को लाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। आप सबने इस वीडियो का इंतज़ार किया, उसके लिए आप सबको thanks. जितनी जल्दी हो सके मैं इसके अगले एपिसोड्स को भी ले आऊँगी, पर मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो मेरी फैमिली ही है ना। फैमिली ठीक रहेगी तो वीडियोस भी बनती रहेगी। चलिए अब शुरू करते हैं आज का पार्ट। कैसा होपलेस सा लवर है तू, सोंगलैन ने बिस्तर पर लेटे लेटे कहा। अपने लवर से एक फ़ोटो भी नहीं ला पाया। जान बच गई है, यही बड़ी बात है, लानवांगजी ने अपना बेड ठीक करते हुए कहा। तू फोटो की बात कर रहा है? तेरा नसीब अच्छा है कि तुझे मेरी फ़ोटो न्यूज़पेपर में नहीं देखनी पड़ी। न्यूज़पेपर में क्यों? सोंगलैन बिस्तर पर पलट गया। न्यूज़ में आ जाता मैं। होमोसेक्सुअल प्यार करने की वजह से एक बड़े भाई ने अपने छोटे भाई को उसके प्रेमी के साथ वन ईयर किलिंग करवा दिया, लानवांगजी ने पिलो कवर चेंज करते हुए कहा। सोंगलैन हंसने लगा। तेरा भाई ऐसा है? वो ऐसे है तो नहीं, बहुत प्यार से उन्होंने मुझे बड़ा किया है, लानवांगजी दुखी होकर बोलता है। पर उनको उक्सियन के साथ मेरा रिश्ता पसंद नहीं आएगा। उन्होंने मुझे पहले ही मना कर दिया था, पर मैं उनका नालायक भाई हूँ। मैं अपने दिल से मजबूर हो गया। मुझे भैया से भी बहुत प्यार है और उक्सियान से भी। जब मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊंगा तब मेरे भाई शायद उक्सियान को मान ले। वो जब तक नहीं मानेंगे मैं उक्सियान से शादी नहीं कर पाऊंगा। पता नहीं उनको मनाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ेगा। क्या उक्सियान भैया इतने दिन तेरे लिए इंतजार करेंगे? सोंगलन अपने पैरों को ऊपर नीचे करते हुए पूछता है। पता नहीं, लानवांगजी बेड पर बैठते हुए बोलता है। मैं उनको कभी नहीं छोड़ूंगा, पर अगर वो मुझे छोड़ना चाहे तो मैं शायद उन्हें रोक नहीं पाऊंगा। मुझ में ऐसी कोई क्वालिटी नहीं है जिसके लिए वो इंतज़ार करते रहेंगे। शायद उनको ये बात पता है, शायद इसीलिए वो मुझसे इंटीमेट नहीं होना चाहते हैं। सोंगलन ने कुछ नहीं कहा। लानवांगजी फिर से बोलने लगा, मैंने सोचा था कि मैं उक्सियान के बर्थडे पर मिलूंगा उनसे, पर मैं वो भी नहीं कर पाया। मैं पाँच दिन था वहाँ पर। उक्सियान चाहते थे कि मैं एटलीस्ट दो दिन उनसे मिलूं, पर मैं एक दिन भी उनसे मिलने जाने का हिम्मत नहीं जुटा पाया। मुझे लग रहा था कि मैं उक्सियान से मिलने जाऊंगा और भैया का कोई दोस्त मुझे देख लेगा और वो बात भैया तक पहुंच जाएगी। मैं अकेला घर पर रह गया। भैया दो दिन के लिए घर आए थे, मैं उनसे आंखें भी नहीं मिला पाया। ना मैं एक अच्छा भाई बन पाया और ना ही एक अच्छा बॉयफ्रेंड। लानवांगजी बहुत डर रहा था। वो अपने भाई के डांट का इंतजार कर रहा था, पर उसके भाई ने उसे डांटा नहीं। शायद उनको तब तक खबर नहीं मिली थी। पर जब उनको पता चलेगा कि लानवांगजी के जंक्शन के प्लेटफॉर्म में वीवुक्षा का हाथ पकड़कर बैठा था, तब क्या होगा? अच्छा ठीक है, तो चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा। सोंगलन सीधा होकर लेट गया। अब सो जा, कल सुबह क्लास के लिए जाना है।
सोंगलान लानवांग जी अपने बेड पर लेट जाता है। तू बोल रहा था कि तुझे कोई अच्छा लगता है, कौन है वो? क्या मैं उसे जानता हूँ? उस बारे में बात करके कोई फ़ायदा नहीं है, सोंगलान ने एक गहरी सांस छोड़कर कहा। तू और रुक्सियन भैया दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करता है, पर तेरा ही कुछ ठीक नहीं है। मेरा तो बस एक तरफा प्यार है, ज़्यादा सोचूंगा तो फालतू में मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। जब मुझे पता है कि वो मेरा हो नहीं सकता, तब उसके बारे में सोचकर क्या फ़ायदा। क्या वो कोई लड़का है? लान वांगजी ने पूछा। तुझे किसी लड़के से प्यार है? सोंगलान चुप हो गया। उसने गलती से ऐसा कुछ बोल दिया था। तू मुझसे क्यों छुपा रहा है? मुझे भी तो एक आदमी से प्यार है, मैं तो तुझे सब कुछ बताता हूँ, लान वांगजी ने कहा। ये बात थोड़ी अलग है, सोंगलान ने कहा। कहीं वो जियाओ जिनचेंग तो नहीं? लान वांगजी ने पूछा। सोंगलान फिर से बिस्तर पर पलट गया। तो उसे बताना मत प्लीज, उसने रिक्वेस्ट किया। हाँ मैं समझ सकता हूँ, जियाओ जिनचेंग को ये बात शायद अच्छी नहीं लगेगी, और अगर उसे पता चलेगा कि तू भी मेरी तरह गे है तो वो शायद हमसे दोस्ती तोड़ देगा। मैं गे हूँ इस बात से भी वो ज़्यादा खुश नहीं है, लान वांगजी ने कहा। तेरी बात तो अलग है, पर मेरी बात उसे पता नहीं चलनी चाहिए, चोंगलान ने कहा। रात बहुत हो गई थी, वो लोग सोना चाहते थे। दोनों बेड पर लेटे हुए थे, पर किसी को नींद नहीं आ रही थी। तभी लान वांगजी का फ़ोन एक पल के लिए रिंग करके चुप हो गया। उसने फ़ोन उठाकर देखा, वही वुक्शान का मिस्ड कॉल था। उसने रिंग बैक किया। तुम सोए नहीं अभी तक? वही वुक्शान ने पूछा। नींद नहीं आ रही थी, लान वांगजी ने कहा। तुम ठीक ठाक पहुंच गए थे ना? वही वुक्शान ने पूछा। मैंने ट्रेन से उतरकर आपको कॉल किया था, लान वांगजी ने कहा। आपका फ़ोन स्विच ऑफ था। मैंने बताया था ना, आज हमारा एक प्रोग्राम था। मैंने बस मेरे परफॉर्मेंस के टाइम ही फ़ोन को स्विच ऑफ किया था, वही वुक्शान ने कहा। कैसा था प्रोग्राम? लान वांगजी ने पूछा। अच्छा था, हम इम्प्रूव कर रहे हैं। आज तो लिंग जियाओ मुझसे अच्छा गा रही थी, वही वुक्शान ने हंसकर कहा। उक्शिया, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, लान वांगजी ने एक अजीब आवाज़ में कहा। क्या हुआ वांगजी, ऐसे क्यों बोल रहे हो? क्या तुम मुझसे ब्रेकअप कर रहे हो? वही वुक्शान ने घबरा कर पूछा। क्या तुम्हारे भाई ने तुमसे कुछ कहा? ब्रेकअप का नाम मत लो प्लीज़, मुझे आपके साथ ज़िंदगी बितानी है, लान वांगजी बोल उठा। टाइम आने पर मैं भैया को मना लूँगा, वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, वो ज़रूर मान जाएंगे। शायद, वुक्शान ने कहा। क्या आप मेरे लिए पाँच छः साल वेट कर सकते हो? लान वांगजी ने पूछा। तुम मुझसे पाँच छः साल छोटे हो, मुझे इतना वेट तो करना ही पड़ेगा, वुक्शान ने कहा। मुझे शादी की कोई जल्दी नहीं है, पहले तुम आराम से अपनी पढ़ाई ख़त्म कर लो, उसके बाद हम शादी के बारे में सोचेंगे।
I love you लान वांगजी खुश होकर बोलता है। लान वांगजी फिर से अपनी क्लास, डांस क्लब और बॉडी बिल्डिंग में बिज़ी हो गया। जियाओ जिनचेंग को सोनलंग की क्लास के बारे में बताया नहीं गया। उन तीनों की दोस्ती भी पहले जैसी ही रही। वही वुक्शन अपने बैंड और म्यूज़िक सिखाने में बिज़ी था। देखते देखते विंटर वेकेशन का टाइम आ गया। लान वांगजी एज यूजुअल अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए बेताब था। पर पिछली बार की बात को याद करके उसने सजेस्ट किया कि वो दोनों के जंक्शन के प्लेटफॉर्म में नहीं बैठे रहेंगे। उससे अच्छा होगा कि वो लोग के सिटी में कहीं और जाकर टाइम स्पेंड करेंगे और ट्रेन का टाइम होने पर स्टेशन में जाकर ट्रेन में बैठ जाएँगे। और इस बार वो दोनों थोड़ा केयरफुल रहेंगे। प्लान के मुताबिक लानवांगजी के जंक्शन में उतरा और विवक्षण के साथ के सिटी घूमने निकल गया। पहले तो उन लोगों ने खाना खाया और फिर इधर उधर घूमते घूमते एक मंदिर में पहुँचे। मंदिर के पास एक शमशान घाट भी था। विवक्षा ने कहा, मुझे शमशान में बैठना बहुत अच्छा लगता है। पता नहीं क्यों, पर बहुत सुकून सा मिलता है। तो चलिए, हम इस शमशान में ही बैठ जाते हैं। कोई मना तो नहीं करेगा ना? लानवांग जी ने पूछा। के जंक्शन के सिटी के एक साइड में था। वो शमशान के सिटी के आउटस्कर्ट में था। वो एक छोटा सा ट्रेडिशनल शमशान था, जिसमें बहुत कम चिताएँ जलती थी। उस टाइम उसमें ना तो कोई चिता जल रही थी और ना ही कोई था। वो दोनों घाट पर जाकर बैठ गए। मैंने तो सुना था लोग शमशान में जाकर नशा करते हैं, लानवांग जी ने कहा। पर आपको तो किसी चीज़ की नशा नहीं है। आपको शमशान क्यों पसंद है? पता नहीं क्यों पसंद है वही ने कहा। शायद ज़्यादा कोई नहीं आता है इसलिए। तो आप शमशान में जाकर इश्क लड़ाते हो? लानवांग जी वुयुक्षण की तरफ़ खिसकता है। मुझसे पहले और किस किस के साथ शमशान गए हो आप? एक बार एक लड़की को लेकर गया था वुयुक्षण हंसने लगा। वो लड़की बहुत दिनों से मुझे डेट पर जाने के लिए बोल रही थी। मैं उसे एस सिटी के शमशान में ले गया था। उसके बाद से उसने मुझसे बात करने से भी इनकार कर दिया। आपने शमशान में उसके साथ कुछ गलत काम किया होगा, इसीलिए बेचारी डर गई थी, लान जी ने कहा। गलत काम तो मैं तुम्हारे साथ करूँगा, वो युवक आँखें दिखाते हुए बोलता है, पर किसी शमशान घाट में नहीं, मेरे घर में ले जाकर, बेड पर लेटा कर करूँगा। ले जाइए, लान वांग जी ने कहा, मैं तो तैयार हूँ। वो युवक लान वांग जी के सर को धक्का देता है, तुम्हें तो बस वही चाहिए, क्या तुम बहुत ज़्यादा पौन देखते हो? जो उसमें दिखाते हैं वो सब सच नहीं होता है। तुम ऐसा कुछ उम्मीद लेकर मेरे पास मत आना। लान वांग जी मुस्कुराता है। क्या हुआ? तुम मुस्कुरा क्यों रहे हो? वो युवक्षा ने पूछा। लान वांग जी हँसते हुए बोलता है, मैंने तो कभी ऐसा कुछ नहीं देखा, पर आपने शायद बहुत देखा है। डोंट वरी, मैं आपके स्किल को किसी और से कंपेयर नहीं कर पाऊँगा। आप जो करोगे वही मेरे लिए सही होगा। लान वांग जी की बात सुनकर वुयुक्षण का चेहरा लाल हो गया और उसे देखकर लान वांग जी बहुत खुश हो गया। तुम बिल्कुल बेशर्म हो वांग जी, वो युवक्षण ने कहा। आपके सामने मुझे किस बात की शर्म? लान वांग जी ने पूछा। क्या आपको मेरा ये साइड अच्छा नहीं लगता है? क्या मैं अपने आप को चेंज कर लूँ? ठीक है ठीक है, चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। वो युवक्षण ने लान वांग जी का हाथ पकड़ लिया। तुम जैसे हो परफेक्ट हो।
मैं एक बात पूछूं? लान वांगजी ने पूछा। पूछो। वुई ने उसके हाथ को हल्के से दबाया। क्या मार्केट में गे पॉर्न अवेलेबल है? लान वांगजी ने धीरे से पूछा। पता नहीं, वुई ने जवाब दिया। मैंने कभी नहीं देखा। मैंने तो कुछ भी नहीं देखा, लान वांगजी ने वुई के कंधे पर सर रखते हुए कहा। मैंने बस पढ़ा है, आपको ही मुझे गाइड करना पड़ेगा। कर लूँगा, वुई ने लान वांगजी के हाथ पर अपना अंगूठा खींचते हुए कहा। आज भी उन लोगों ने तीन बजे की ट्रेन को ही टारगेट किया था। जब वो लोग के जंक्शन स्टेशन पर पहुंचे तब उन्होंने देखा डिस्प्ले बोर्ड पर उनके ट्रेन के आगे चार नंबर प्लेटफॉर्म लिखा हुआ था। पिछली बार भी वो ट्रेन चार नंबर प्लेटफॉर्म से ही छूटी थी। वो ट्रेन जनरली उसी प्लेटफॉर्म से छूटती थी। चार नंबर प्लेटफॉर्म में एक ट्रेन खड़ी थी। दोनों ट्रेन में जाकर बैठ गए। इस बार वो लोग चौकन्ने थे ताकि कोई जानने वाला उन्हें देखने से पहले वो उनको देख पाए। बहुत सावधानी से सारे पैसेंजर्स को देखकर वो एक सीट पर जाकर बैठे। उनके बैठते ही ट्रेन छूट भी गई। आसपास कोई जानने वाले नहीं थे देखकर वो दोनों खुश थे, पर उनकी खुशी ज़्यादा देर के लिए नहीं थी। लानवांगजी ट्रेन के खिड़की से बाहर का नज़ारा देख रहा था। थोड़ी देर में उसे लगा कि बाहर का लैंडस्केप जैसा होना चाहिए वो ऐसा नहीं है। उसने ट्रेन के अंदर नज़रें घुमाई। पैसेंजर्स के डायलेक्ट और उनके पहनावे भी कुछ अलग से थे। वुई ने इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया था। वो तो बस इस चीज़ पर ध्यान दे रहा था कि कोई जानने वाला ना मिल जाए। उक्शिया, लानवांगजी ने उसके कान में कहा, कहीं हम गलत ट्रेन में तो नहीं बैठ गए? गलत ट्रेन? वुई ने पूछा। ये शायद किसी और रूट की ट्रेन है, लानवांगजी ने कहा। आप किसी से पूछो ना। पर हमने तो चार नंबर प्लेटफॉर्म से ही ट्रेन पकड़ा, वुई ने कहा। मैंने ट्रेन का नंबर या ट्रेन की रूट चेक नहीं किया था। आपने किया था? लानवांगजी ने पूछा। वुई ने भी नहीं किया था। वुई ट्रेन में ज़्यादा नहीं चढ़ता है, उसे इन सब बातों की ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। लोगों को पूछकर पता चला कि लानवांगजी का शक सही था, वो लोग गलत ट्रेन में ही थे। अब तो हम बहुत दूर आ गए हैं, वुई ने कहा। अब क्या करेंगे हम? क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेशन पर उतरना पड़ेगा, लानवांगजी ने कहा। तुम लोगों को कहाँ जाना है? एक पैसेंजर ने पूछा। एस सिटी, वुई ने जवाब दिया। अगले स्टेशन पर उतरकर बस पकड़ लेना, उस आदमी ने सजेस्ट किया। हम्म, ऐसा ही करना पड़ेगा, लानवांगजी ने कहा। नेक्स्ट स्टेशन पर उतरकर लानवांगजी हंसने लगा। हंस क्यों रहे हो तुम? वुई इरिटेट होकर पूछता है। जब भी मैं आपके साथ निकलता हूँ कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाता है, लानवांगजी ने कहा। इसमें मेरी क्या गलती है? वुई ने पूछा। तुमने भी तो नहीं देखा था। हाँ, सब मेरी ही गलती है, लानवांगजी ने मुस्कुरा कर कहा। पिछली बार भी मेरी ही गलती थी और हमारे सेकेंड डेट पर जो हुआ था वो भी मेरी ही गलती थी।
तुम्हारी ही गलती है, वुयुक्शन ने कहा। तुम साथ रहते हो तो मेरा पूरा ध्यान तुम पर ही रहता है। क्यों? लानवांग जी आईब्रो झिलाते हुए पूछता है। क्या मैं इतना अट्रैक्टिव हूँ? हाँ हो, वुयुक्शन ने उसका हाथ पकड़ लिया। अब चलो, एस सिटी जाने की बस कहाँ मिलेगी देखते हैं। वुयुक्शन उसे ले चलता है और लानवांग जी उसके साथ चलने लगता है। उसके फ़र्स्ट डेट पर वो वुयुक्शन के घर गया था। अगले दिन वुयुक्शन उसे सनराइज देखने ले गया था। एस सिटी के ईस्टर्न साइड में एक नदी है। सनराइज के टाइम सूरज की रोशनी से उस नदी की रेत सोने की जैसी चमकती है। बहुत लोग उस नज़ारे को देखने के लिए आते हैं, पर वुयुक्शन लानवांग जी को वहाँ नहीं ले गया था जहाँ लोगों की भीड़ होती है। वह उसे एक ऑफ़ जगह पर ले गया था जहाँ ज़्यादा कोई नहीं आता था। वो दोनों अपनी अपनी साइकिल से गए थे और एक ऊँची जगह पर साइकिल खड़ी करके सनराइज देख रहे थे। नदी नीचे से बह रही थी, वो लोग रेत पर नहीं उतरे थे। लानवांग जी ने तो अपनी साइकिल को ठीक जगह पर रखा था, पर वुयुक्शन ने अपनी साइकिल नदी के साइड रख दिया था। अचानक एक तेज हवा का झोंका आया और उस हवा की वजह से वुयुक्शन की साइकिल नीचे गिर गई। वुयुक्शन को नीचे उतर कर जाना पड़ा था और वो लानवांग जी की मदद से ही अपनी साइकिल को उठाकर ला पाया था। लानवांग जी उस दिन भी बहुत हंसा था, आज भी उसे बहुत हँसी आ रही थी। आपके साथ मेरी ज़िंदगी बहुत ही अनप्रडिक्टेबल होने वाली है, लानवांग जी ने कहा। तुम्हें डर लग रहा है? वुयुक्शन ने आँखें घुमाकर पूछा। नहीं, मुझे लग रहा है कि मेरी लाइफ बहुत इवेंटफुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है, लानवांग जी ने कहा। मैंने तुम्हें कहा ना, ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन मत करना मुझसे, वुयुक्शन ने कहा। लानवांग जी ने कुछ नहीं कहा। एस सिटी जाने के लिए बस ढूँढने में उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा, पर उन्हें बस में एक ही सीट मिली। लानवांग जी को सीट पर बिठाकर वुयुक्शन उसके सामने खड़ा था। बस ट्रेन से ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि उस बस का लास्ट स्टॉप एस सिटी ही है, इसलिए वुयुक्शन बस पर चढ़ने वाले पैसेंजर्स के ऊपर अच्छे से नज़र रख रहा था और बीच बीच में बात कर रहा था। लानवांग जी अपनी सीट में बैठकर वुयुक्शन को देख रहा था और उसी के बारे में सोच रहा था। वुयुक्शन के बारे में वो क्या सोचता था और वो कैसा निकला। उसने सोचा था कि वो एक प्ले बॉय से डेट करने जा रहा है, कुछ वाइल्ड मुलाकात के बाद शायद सब कुछ खत्म हो जाएगा, पर वुयुक्शन तो बस एक क्लमजी मैन निकला जिसके साथ जिंदगी ही वाइल्ड बनने वाली है। लानवांग जी ने सोचा था कि इस अफेयर में सिर्फ hot and sweaty bed scenes होंगे, पर यह तो एक रोमांटिक नॉवेल जैसा लग रहा है। लव स्टोरी तो अच्छी चल रही है, बस इसकी एंडिंग हैप्पी हो जाए तो और क्या चाहिए। बस एक स्टॉप में आकर रुकी तो वुयुक्शन को अपोजिट साइड वाली सीट मिल गई। सीट पर बैठकर वो कुछ बोलने ही वाला था कि लान वांग जी बोल उठा, मेरे कजिन्स। वुयुक्शन चुप हो गया और लान वांग जी की नज़रों को फॉलो किया। उसने दो टीनेज लड़कों को आते हुए देखा। उनमें से एक का चेहरा लान वांग जी से थोड़ा सा मिलता है। दोनों लड़कों को ही वांग जी दिख गया था। वांग जी भैया, दोनों वांग जी के पास आ गए। आप यहाँ क्या कर रहे हो? मैं गलत ट्रेन में बैठ गया था, लान वांग जी शर्मा कर बोलता है, इसलिए ट्रेन से उतरकर बस से घर जा रहा हूँ। तुम दोनों कहाँ जा रहे हो?
हमारी भी विंटर वैकेशन शुरू हो गई है ना? आज हम मौसी के घर जा रहे हैं, तीन दिन बाद आपके घर जाएंगे, एक लड़के ने कहा। सिजुई, क्यों ना आज हम भैया के साथ उनके घर चले जाएं? दूसरे लड़के ने कहा। मौसी के घर बाद में चले जाएंगे। पर जिंगी, मौसी हमारे लिए इंतजार कर रही होगी, सिजुई ने कहा। तो क्या हुआ, जिंगी ने कहा, हम उनको फ़ोन कर देते हैं और मम्मी को भी। आइडिया तो अच्छा है, पर मैं मम्मी से परमिशन नहीं मांगूंगा, तू खुद फ़ोन करके बात कर, सिजुई ने कहा। हाँ हाँ मैं ही करता हूँ, जिंगी ने कहा। मैं तेरी तरह डरपोक नहीं हूँ। रुको रुको, लान वांग जी ने कहा, तुम लोग अपनी मौसी के घर जा रहे हो ना? मौसी ने तुम्हारे लिए सब कुछ रेडी करके रखा होगा। ऐसे इस टाइम प्लान चेंज करना ठीक नहीं है। क्या सोचेंगी वो? मैं उनको बता दूंगा कि रास्ते में आप मिल गए हो, इसलिए हम आपके घर पहले जा रहे हैं, जिंगी ने कहा। तो तुम लोग सबको बताना चाहते हो कि मुझे ट्रेन में चढ़ना नहीं आता है? सबको पता चल जाएगा कि मैं गलत ट्रेन में बैठ गया था, तो सब मेरे ऊपर हंसेंगे नहीं, फिर मेरी क्या इज्जत रह जाएगी, लानवांग जी ने कहा। हाँ ये बात तो सच है, सिजुई ने मुस्कुराया। मैं भी तो हमेशा बोलता हूँ कि मुझे आपकी तरह बनना है। इस बात का पता चलने पर सब मेरे ऊपर भी हंसेंगे। जिंगी ने मुंह बनाया, पर मैं आपकी तरह बुद्धू नहीं हूँ, मैं ठीक बस पर ही चढ़ता हूँ। हाँ हाँ तुम स्मार्ट हो, वांग जी ने मुस्कुरा कर कहा। मैं तुम दोनों का टिकट्स बना देता हूँ। तुम लोग ये बात किसी को मत बताना कि तुम लोग मुझसे मिले थे। ये सिटी आते टाइम मुझे कॉल करना, मैं बस स्टॉप पर तुम्हें लेने आ जाऊंगा। टिकट्स के पैसे बच जाने पर दोनों लड़के खुश थे। उनकी जर्नी पच्चीस तीस मिनट की ही थी। दोनों ने बहुत बकबक की और अपना स्टॉपेज आने पर उतर गए। तब तक लानवांग जी के पास वाली सीट भी खाली हो गई थी। वही वुक्शन बस के पैसेंजर्स को चेक करके लानवांग जी के पास आकर बैठा। ये तुम्हारे चाचा जी के बेटे हैं? उसने पूछा। हम्म, लानवांग जी ने जवाब दिया। सिजुई और जिंगी। सिजुई को देखकर मुझे उस छोटे से लड़के की याद आ गई जिससे मैं वेंस के बर्थडे में मिला था, और जिंगी को देखकर मुझे उस लड़के की याद आई जो मेरे डीसीटी वाले घर पर आकर मुझे प्रोवोक कर रहा था, वो युवक्षा ने कहा। तो आपको कौन ज़्यादा पसंद है? लान वांग जी ने धीरे से पूछा। मुझे तुम पसंद हो, हर रूप में, हर हाल में, वो युवक्षा ने विस्पर किया। फिर उसे कुछ याद आया तो उसने कहा, ये दोनों तुम्हारे घर आ जाएंगे तो तुम डी सिटी नहीं आ पाओगे, तो फिर कल सुबह ही चलो ना, क्या ये पॉसिबल है? हाँ कल ही चलूँगा, लान वांग जी ने कहा। दोस्तों आज का ये पार्ट मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। आप लोगों को ये पार्ट कैसा लगा बताना मत भूलना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना भी मत भूलना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।